गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग आपका चैप्टर फाइव पढ़ रहे थे एंड उसमें हम लोग आज डिस्कस करने जा रहे थे आपकी ट्रू एंड द फॉल्स। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको फिल इन द ब्लैंक्स बताए थे, जिसमें से सिक्स थे। अब आज हम लोग को डिस्कस करना है आपका क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ पे आपके हैं ट्रू एंड फॉल्स, वो भी पाँच। अगर हो सका तो टाइम रहा तो हम इसका आगे भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले students, internet address is in the form of alphabets. जी हाँ, हाँ, तो इंटरनेट एड्रेस जो आईपी एड्रेस होता है इसको कहा जाता है। तो आईपी एड्रेस स्टूडेंट्स आपका जो होता है वो अल्फ़ाबेट्स के फॉर्म में नहीं होता है, किसमें होता है? नंबर्स के फॉर्म में। तो ये नंबर्स के फॉर्म में जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं ये आपके होते हैं। अब इसलिए फर्स्ट वाला फॉल्स है। Second, every computer connected to an internet has different address. तो स्टूडेंट, जब आपको मैं इंटरनेट एड्रेसिंग पढ़ा रहा था तब उसमें आपको ये सभी चीज़ें अच्छे से डिफाइन की गई थी कि आपकी जो एड्रेसिंग होती है ये पूरी हर एक कनेक्टेड होता है, तो उसको एक हर बार न्यू नंबर प्रोवाइड किया जाता है। क्या प्रोवाइड किया जाता है स्टूडेंट्स? हर बार एक न्यू नंबर प्रोवाइड किया जाता है, हर बार एक न्यू नंबर उसको प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट है आपका domain name system is also called as letter addressing system. तो डोमेन नेम सिस्टम को लेटर एड्रेसिंग सिस्टम भी कहा जाता है। ये जब मैं आपको पढ़ा रहा था डीएनएस एड्रेसिंग तब उसमें बताया गया था। उसमें यह था स्टूडेंट्स आपका डीएनएस एड्रेसिंग में जो आपके अल्फ़ाबेट्स के थ्रू होते हैं, तो अल्फ़ाबेट्स आपके लेटर्स ही होते हैं, तो ये थर्ड वाला आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है email is a mail that is sent dynamically. तो स्टूडेंट्स आपको ये आपकी ईमेल जहाँ पे मैंने पढ़ाया था आपको वो ओपन करना पड़ेगा, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। आप स्टूडेंट्स डायनेमिक का मेन प्रोसेस होता है जो ऑल टाइम होता रहे, मीन्स एक बार अगर उसको स्टार्ट कर दिया जाए तो वो ऑटोमेटिकली होता रहे। तो ईमेल में ऐसा नहीं होता, जब तक आप उसको इनेबल नहीं करेंगे, किसी एक पर्सन को उसमें अटैच नहीं करेंगे, किसी एक रेसिपेंट को, किसी एक पर्सन को जब जिसको आप भेजना चाहते हैं उसकी आईडी नहीं इनपुट करेंगे, तब तक वो नहीं जाती है और वो डायनेमिक सिस्टम नहीं होता है। तो ये आपका फोर्थ नंबर फॉल्स है। नेक्स्ट है आपका you can not send colourful colourful full greeting cards and interesting pictures through emails. तो स्टूडेंट्स ऐसा नहीं है, ईमेल्स में आप अटैचमेंट भेज सकते हैं, अटैचमेंट में आपका कुछ भी हो सकता है, वो आपका ग्रीटिंग कार्ड्स तो नहीं होंगे लेकिन आप इमेजेस आप उसमें सेंड कर सकते हैं। ग्रीटिंग कार्ड्स के लिए आपको ई ग्रीटिंग्स का एक ऑप्शन होता है, उसके थ्रू आप लिंक सेंड करें एंड वहाँ से आपका ई ग्रीटिंग आप सेंड कर सकते हैं ईमेल्स के थ्रू, लेकिन आप ग्रीटिंग कार्ड्स नहीं भेज सकते, कोई भी उसमें हार्ड कॉपी नहीं जाएगी, ईमेल आपकी सिर्फ सॉफ्ट कॉपी ही भेज सकता है।
तो स्टूडेंट्स आज के ये ट्रू एंड फॉल्स एक बार फिर से। ट्रू एंड फॉल्स में क्या था? फर्स्ट वाला फॉल्स है, सेकंड ट्रू है, थर्ड आपका ट्रू है, फोर्थ आपका फॉल्स है एंड फिफ्थ आपका ट्रू है। तो आपका फिफ्थ भी ट्रू है। अब देख लीजिए स्टूडेंट्स, आपके पास थोड़ा टाइम बचा है, उसमें से मैं एक या दो क्वेश्चंस और डिस्कस कर लेता हूँ। Explain the two addressing schemes. तो ये जो आपकी टू एड्रेसिंग स्कीम्स में था, मैंने बताया था, एक आईपी एड्रेसिंग थी और एक थी डीएनएस एड्रेसिंग। पेज नंबर आप 74 पे जाइए, पेज नंबर फोर सेवेंटी फोर पे आपको दोनों एड्रेसिंग मिल जाएंगी। एक है आईपी एड्रेसिंग जिसे हम नंबर एड्रेसिंग भी कहते हैं, और दूसरी है डीएनएस एड्रेसिंग जो कि लेटर एड्रेसिंग के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको करना क्या होगा आंसर लिखते समय, स्टार्टिंग की दो तीन लाइन दोनों से आप कॉपी करके सेम लिख देंगे, तब भी आपको फुल नंबर मिलेगा। एंड हाँ स्टूडेंट्स, आप उसका एग्जाम्पल देना मत भूलिएगा, अगर एग्जाम्पल नहीं दिया तो आपके मार्क्स ज़रूर कटेंगे। नेक्स्ट है write the steps to attach a file to your email. Steps to attach a file, ये स्टूडेंट्स आपका एक लंबा प्रोसेस है, अगर आप स्टेप्स में लिखते हैं तो फिर भी आपको ये पेज नंबर 76 पे मिल जाएगा, वहाँ से देख के भर दी लिख दीजिएगा एंड उसको याद रखिएगा। एक बार अगर आपने कभी अपने फ़ोन में या फिर अपने कंप्यूटर में कर लिया तो बहुत ही इजी प्रोसेस होता है, आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट है what are the top level domain. Top level domain students जो मैंने बताया था आपका, किसी एक कंपनी को लेके, किसी एक बिजनेस को लेके, किसी एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या फिर आपका किसी कंट्री को लेके, तो ये आपके डोमेन्स होते हैं। कुछ कंट्रीज़ के होते हैं, उनमें dot in, dot I N जो है वो इंडिया का है, डॉट ए यू ऑस्ट्रेलिया का है, dot U S United States का है। तो आपकी स्टूडेंट्स ये सब चीज़ें हैं, आप इनमें से अपने कुछ एग्जाम्पल्स लिख दीजिएगा। सो स्टूडेंट्स आज के लिए हम इतना ही रखते हैं एंड नेक्स्ट वीडियो में हम आपको फिर से किसी चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। आपका जो आगे के कुछ क्वेश्चंस हैं, तो दो क्वेश्चंस और रह गए हैं, हम वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे एंड आपका new chapter computer languages start करेंगे। सो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही, थैंक यू.